नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, दिवाली आने वाली है और दिवाली में मार्केट खूब सजी होती है और मार्केट में तरह तरह की झालरें आती हैं जो बहुत ज़्यादा महंगी मिलती हैं। लेकिन आज हम अनयूज़ चीज़ों से आज आपको गेंदा के फूल बनाकर दिखाएंगे और आप इन गेंदा के फूल को बनाकर अच्छी अच्छी झालरें बनाइए और घर को सजाइए। तो चलिए फटाफट शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमने ली है फॉर्म। ये फॉर्म साड़ी में निकलती है जिसे हम फेंक देते हैं, लेकिन आज इसी का हम यूज़ करेंगे। तो हमने यहाँ पर ले ली है फॉर्म। फॉर्म को हमें डबल कर लेना, तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से पर हमें रख कर इसे फोल्ड कर लेना है और जितना हिस्सा हमें जो फालतू का है उसे हमें बराबर से काट लेना है। तो चारों तरफ हमें इसे बराबर से काट लेना है। तो चलिए इसको काट लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो बेल आइकन होती है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए दोनों पोर्शन में हमने अच्छे से काट लिया है और बीच से इसे हमें और फोल्ड करना है। तो देखिए पूरे चार हिस्से हो गए हैं। अब इसे हमें बराबर से तीन बार फोल्ड करना है। तो देखिए पहले पहली बार और फिर दूसरी बार, तो लग, दो, दो बार हमने इसको फोल्ड कर लिया है और नीचे से आप देखेंगे तो तीन हिस्से आपको दिखाई देंगे और इसे हमें गोल साइज में काट लेना है। तो चलिए इसको गोल साइज में हम काट ले, लेते हैं। आप चाहें तो इसे नाप कर भी गोल काट सकते हैं। आप अगर आप नापना चाहें तो कोई भी बोतल बीच में रख दीजिए और निशान बना लीजिए और कैंची की मदद से आसानी से आप इसे काट सकते हैं। लेकिन ऐसे भी आराम से ये गोल शेप में कट जाएगा। बस कैंची को लगाइए और घुमाते जाइए, आप देखेंगे कि आसानी से ये कट जाएगा। तो देखिए बिल्कुल हमने गोल शेप में इसको काट लिया है और जो किनारे के हिस्से जो फालतू हैं उनको हम अच्छे से निकाल देंगे। सच मानिएगा, जब आप इस तरह के गेंदा के फूल बनाएंगे और घर को सजाएंगे तो आपकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ होगी दोस्तों। तो ये देखिए हमने काट लिए हैं। देखिए फॉर्म की कितनी ज़्यादा परतें बनकर तैयार हो गई हैं, लगभग 10 से 15 परतें बन चुकी हैं। तो इन्हें अब हम क्या करेंगे, दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। तो देखिए कितनी सारी परतें बनकर तैयार हो गई हैं और इनको हम दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। तो चलिए इसको दो हिस्सों में हम डिवाइड कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए हमने दो हिस्सों में इसको डिवाइड कर लिया है और इसको रख दिया है। अब हमें क्या करना है, बीचों बीच सेंटर में हमें स्टेपलर कर देना है। अच्छे से स्टेपलर स्टेपलर करिएगा जिससे कि कोई भी कोई भी परत एक दूसरे से अलग ना हो। तो इसे हमें बीचों बीच में ही स्टेपलर कर देना है। तो ये देखिए हमने अच्छे से स्टेपलर कर दिया है। आप चाहें तो दो बार भी स्टेपलर कर सकते हैं। इसी तरह से हमें दूसरा हिस्सा भी बीचों बीच सेंटर में स्टेपलर कर देना है। तो ये देखिए बीचों बीच हमने दूसरा भी हिस्सा कर दिया है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आसान होता है इन फ्लावर को तैयार करना। आप चाहें तो जो पॉलीथीन होती है उनसे भी इन फ्लावर को तैयार कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, पतले पतले साइज में हमें पत्तियां काट लेनी है। कैंची आप लास्ट से लगाकर बीच स्टेपलर तक हमें काट लेना है। तो पतली पतली पत्तियां ही काटनी है। आप जितना पतली काटेंगे उतना ही फ्लावर हमारा अच्छा बनकर तैयार होगा। तो देखिए यहाँ पर हमने बहुत ज़्यादा पतली पतली पत्तियाँ काट काट ली हैं और इसी तरह से हमें दूसरा हिस्सा भी तैयार कर लेना है। बिल्कुल पतली पतली पत्तियां काट लेनी है। दोस्तों आप चाहें तो इस तरह से जो हमारे हमारे यहाँ पॉलीथीन वगैरह आती हैं उनसे भी फ्लावर बना सकते हैं। बहुत ही आसान होता है बनाना और इसी तरह से ही उन पॉलीथीन से जो आप फ्लावर बनाएंगे बिल्कुल सेम इसी तरह से ही बनाना है। तो ये देखिए हमने सारी पत्तियां काट कर तैयार कर ली हैं। बहुत अच्छी सी हमने पतली पतली ही काटनी काटनी है। तो हमने पतली पतली सी काट कर रख ली है। अब हमें क्या करना है, जो दोनों हिस्से हैं एक दूसरा हिस्सा एक हिस्से के ऊपर रख कर अब अब हमें दोबारा से स्टेपलर कर लेना है। अब स्टेपलर कम से कम तीन से चार बार करना है कि दोनों हिस्से आपस में जॉइंट हो सकें। तो देखिए अच्छे से हमने स्टेपलर कर दिया है और दोनों हिस्से एक दूसरे में जॉइंट हो गए। अब हमें क्या करना है, अच्छे से जो हमने पत्तियां काट कर रखी हैं इन्हें हाथों से हमें खोल देना है। तो चलिए इन्हें हमें अच्छी तरीके से खोल देंगे इनको और खोल कर एक बॉल टाइप में बना लेने हैं। और गेंदे का शेप देने के लिए हमको क्या करना है, जो गेंदे का हमें शेप देने के लिए के देने के लिए हमें लेना है एक चाय की छन्नी और इसको हमें ऊपर रख के अच्छे से इसे रगड़ना है। इससे जो हमारा गेंदा का फूल होगा एकदम बाउंसी बनकर तैयार होगा। तो ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें तैयार कर लेना है। तो ये देखिए कितना अच्छा बनकर हमारा गेंदे का फूल तैयार हो गया है। वाइट कलर का आप किसी भी कलर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से सारे हम बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए सारे बनाकर तैयार कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हमने बहुत सारे पहले से गेंदे के फूल बनाकर तैयार कर लिए हैं और कितने ज़्यादा बनाए हैं। और इनको आप एक सुई लीजिए और एक माला बना लीजिए। आप इसको इन को आप अपना मंदिर सजा सकते हैं इन फूलों से। गेंदा के फूलों की लड़ी बनाकर आप मंदिर भी सजा सकते हैं और अपने दरवाजे के पास भी लगा सकते हैं, कहीं भी इन फूलों से डेकोरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने पॉलीथीन से भी बनाई है और ये जो रंग बिरंगी पॉलीथीन आपको दिख रही है, जो हमारे यहाँ गिफ्ट वगैरह आते हैं, गिफ्ट के ऊपर जो पॉलीथीन होती है उसको हमने रख लिया था, उनको हम फेंकते नहीं हैं, उनसे भी आप फूल बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे सुई से हमें एक लड़ी बना लेनी है, फिर आपको हम दिखाते हैं। तो चलिए इसको हम सुई से अच्छी तरीके से बनाकर तैयार कर लेते हैं। दोस्तों अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो बेल आइकन होती है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। और आप लाइक नहीं करते हैं, लाइक में कोई पैसा नहीं लगता है क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और आप एक भी लाइक नहीं करते हैं। तो ये देखिए हमने लड़ी बनकर तैयार कर ली है और कितनी सुंदर लग रही है देखने में। वाइट कलर के फूल वैसे भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। आप चाहें तो फॉर्म को कलर भी कर सकते हैं और कलर करने के बाद फॉर्म को सुखा लीजिए, फिर फ्लावर बनाइए, तब भी बहुत ज़्यादा अच्छे लगेंगे। तो अब देखिए इसको हम कहीं पर भी टांग सकते हैं, दरवाजे के पास या फिर साइडों में, दरवाजे के साइडों में इन्हें टांगिए और बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं देखने में और आप आप अपने घर की शोभा भी बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में अगली, अगले नए वीडियो के साथ और नई नई चीज़ें सिखाने के साथ मिलते, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते।